Marvel Studio की तरफ से हमें जिस चीज का इंतजार था वह अब आ चुकी है मतलब की Deadpool 3 टीजर जिस नाम दिया गया है Deadpool Wolverine यह टीजर सुपर बोल के अंदर रिलीज किया गया था और अब इसे Marvel Studio ने अपने सोशल मीडिया के उपर भी डाल दिया है Deadpool 3 मूवी आपको हिंदी में भी देखने को मिलेगी और इंगलिश में भी और सारी इंडिया की भाषाओं में यह फिल्म रिलीज होने वाली है और मैंने Deadpool 3 का इंगलिश में भी ट्रेलर देखा और हिंदी में भी तो आईए बात करते हैं कि अब Deadpool उसकी फिल्म Deadpool 3 मूवी में या करेगा और इसमें Wolverine का क्या रोल होने वाला है क्योंकि Wolverine की पिछली फिल्म के अंदर तो बहा हम मर गया था तो चलिए सब के बारे में बात करते हैं कि Deadpool 3 मूवी का ट्रेलर कैसा है सबसे पहले Deadpool 3 यानि Deadpool Wolverine टीजर की स्टोरी की बात कर लेते हैं कि इस टीजर के अंदर हमें क्या कहानी दिखाई जाती है तो Wade Wilson अपना बर्थडे मना रहा है और तभी वहाँ पर TVA आ जाता है क्योंकि Deadpool 2 के अंदर उसने टाइम ट्रेवल किया था और अपने साथियों को बचाया था इसलिए अब उसे TVA अपने साथ ले जाता है और फिर बहाँ पर Wade Wilson को बोला जाता है कि तुम इन सारे सुपर हीरो के लीडर बन सकते हो पर Wade Wilson को TVA का असली मकसद पता चल जाता है कि यह मुझे क्या करवाना चाहते है और इसलिए वह सभी लोगों को मारने निकल जाता है अब डेड़पूल इस TVA से बाहर निकल पाएगा या फिर नहीं और उसका सामना किस-किस से होने वाला है और साथी में हमें Wolverine और डेड़पूल की फाइट कैसे देखने को मिलने वाली है यही हमें डेड़पूल तीन मुवी के अंदर देखना है डेड़पूल तीन मुवी या फिर डेड़पूल और Wolverine मुवी Marvel Universe के लिए एक सबसे बड़ी फिल्प महोने वाली है और Marvel के जितने भी फैंस हैं वह सभी इस फिल्म के लिए बहुत ही ज्यादा एकसाइटेड है और इसलिए डेड़पूल इस फिल्म के अंदर एक डायलॉग भी बोलता है कि अब मैं हूँ Marvel का भगवान मतलब की वहीं अब Marvel को बचा सकता है नहीं तो Marvel का भी DC के जैसा हाल हो जाएगा क्योंकि Marvel की भी ज्यादातर फिल्में नहीं चल रही है और जहां Marvel की फिल्में एक बिलियन से कम नहीं कमाती थी वहीं अब Marvel की फिल्में 400 और 300 मिलियन तका पहुँची है तो अब Marvel को डेड़ पूल वुल्वेरीन मूवी से ही उम्मीद है कि यहीं फिल्म उनके यूनिवर्स को बचा सकती है और वैसे भी डेड़ पूल तीम मूवी एक बहुत ही बड़ी फिल्म होने वाली है